इन दिनों लोजपा के दोनों खेमों में चल रहे आपसी जंग के बीच भाजपा ने बिहार में चिराग पासवान के साथ चलने का फैसला ले लिया है। जी हां, चिराग पासवान की पार्टी लोजपा रामविलास को बिहार की पांच सीटें गठबंधन में मिल चुकी हैं। हाजीपुर समेत पांच सीटें दी गई हैं, जबकि pashupati पारस की पार्टी लोजपा राष्ट्रीय को भाजपा ने एक भी सीट नहीं दी है, जिसके बाद पारस ने मोदी कैबिनेट से इस्तीफा भी दे दिया है। वहीं pashupati पारस से समझौता की गुंजाइश से जुड़े सवाल पर बोलते हुए अमित शाह ने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि अब समझौते की गुंजाइश लगभग नहीं के बराबर है। अगर पूरा परिवार साथ में आता तो ये अच्छा होता। बता दें कि बिहार में एनडीए में सीट शेयरिंग के तहत भाजपा को सत्रह, जेडीयू को सोलह, चिराग पासवान की पार्टी को पांच और उपेंद्र कुशवाहा और जीतन राम मांझी को पार्टी ने एक एक सीट मिली है। इस बार कई सीटों की अदला बदली भी आपस में की गई है। वहीं गृह मंत्री अमित शाह ने एक इंटरव्यू के दौरान कहा कि जब बिहार में भाजपा और जेडीयू के साथ होने को लेकर सवाल किया गया तो अमित शाह ने जवाब देते हुए कहा कि बिहार में हमने पलटी नहीं मारी, हम जहां थे वहीं हैं, हम गंगा किनारे थे और वहीं रहे, वो आकर हमारे साथ मिल गए हैं। जी हाँ, यहाँ बात किसी और की नहीं, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की हो रही थी। जेडीयू को सीट बंटवारे में सोलह सीटें देने के लिए सवाल पर अमित शाह ने कहा कि बिहार यूनिट के नेगोशिएशन का ये नतीजा है। उन्होंने कहा कि बिहार में हम पहली बार नीतीश कुमार से अधिक सीटों पर लड़ रहे हैं। भाजपा वहां बड़े भाई की भूमिका में है, ये हमारे लिए बड़ी बात है। उन्होंने बड़ी जीत का दावा भी किया है।
नहीं देखिए, अब पूरी जानकारी हमें नहीं है, लेकिन मैं इतना कह दूं कि भारतीय जनता पार्टी एनडीए गठबंधन सबका सम्मान करती है और सबको अवसर देती है। भारतीय जनता पार्टी पुराने लोगों का सम्मान करती है, नए लोगों का भी स्वागत करती है, नए लोगों को भी अवसर देती है। आज उन्हीं के परिवार से माननीय चिराग पासवान जी, जिनके पिताजी के जाने के बाद उनको अवसर मिलना चाहिए था, लेकिन इनको अवसर देते रह गया पार्टी। कैबिनेट मिनिस्टर ये रहे। अब अवसर बदलता है, मिलता है, सम्मान सबका होगा, इसमें कहीं प्रॉब्लम नहीं है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सबको लेके चलते हैं और सब, सभी सहयोगों को उचित सम्मान उचित समय पर देते हैं।
उनका ये कहना है कि मैं हाजीपुर से लड़ूंगा, इसके क्या मायने निकाले जाएं?
देखिए, आपस में सहमति बनानी चाहिए और हमारे शीर्षस्थ नेतृत्व भी लोगों को वो सहयोग करते हैं, मदद करते हैं। इनका पारिवारिक मामला है, हमको लगता है कि ये लोग बैठ के समाधान कर लेंगे।
क्या कारण है कि भाजपा उनको अपने साथ नहीं रख पाई और उनको जाना पड़ा?
नहीं, नहीं, भाजपा के साथ रहेंगे। आज कोई भी व्यक्ति देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से अलग हट के राजनीति नहीं करना चाहेंगे, जिसको बेहतर भविष्य में एक बेहतर वातावरण बनाने का मन के अंदर संकल्प है, क्योंकि आज देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भ्रष्टाचार मुक्त भारत बनाने का, विकसित भारत बनाने के संकल्प को लेकर के चले हैं। जाति विहीन समाज, किसान, युवा, महिला और को लेकर के, किसान को लेकर के चल रहे हैं। ये चारों जाति को आगे बढ़ाने का इस संकल्प को लोग मिलकर साकार करेंगे और पारस बाबू भी इस कार्यक्रम के भागीदार रहे हैं, वो भी पूरी ताकत से इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाएंगे।
ऐसी ही देश दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें समय डिजिटल। वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।